हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम बनाएँगे Chilli potato जो खाने में बहुत ही टेस्टी और स्पाइसी रहेगा। तो दोस्तों चलिए हम बनाते हैं। दोस्तों हमने आलू को पहले से छील कर काट लिया था धुलकर, ये लंबा लंबा से कट कर लिया और पानी में डाल दिए थे ताकि हमारा आलू काला ना पड़े। तो दोस्तों सबसे पहले हम कढ़ैया में आलू डालेंगे, फिर पानी डालकर इसको एक उबाल आने तक हम पका लेंगे नमक डालकर। दोस्तों हम ज़्यादा नहीं उबालेंगे इसको, नहीं तो मैदा कोट करते समय टूट जाएगा। तो दोस्तों एक उबाल आ चुका है, अब हम इसको निकाल लेते हैं आलू को, ज़्यादा नहीं उबालेंगे। और पानी को हम फेंक देंगे बाहर, पानी नहीं इस्तेमाल करेंगे इसका। तो दोस्तों आप देख सकते हो हमने निकाल लिया है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच चावल का आटा, एक चम्मच डालेंगे मैदा, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। अब इसको हम अच्छी तरह से कोट कर लेंगे हाथों से मिलाते हुए। तो दोस्तों इसको कोट करने के बाद हम इसको अलग प्लेट में निकाल लेंगे। आप देख सकते हो हमने कोट करके निकाल लिए हैं प्लेट में। अब इसमें हम बनाएँगे घोल। इसमें डालेंगे दो चम्मच चावल का आटा और दो चम्मच डालेंगे मैदा और स्वाद अनुसार नमक डालकर इसका हम घोल बनाएँगे। दोस्तों पानी डालकर घोल बना लेते हैं, ना ज़्यादा गाढ़ा रखेंगे ना ही ज़्यादा पतला, नॉर्मल रखेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हो हमने इस तरीके से घोल बनाया है। ये देखिए ना ज़्यादा गाढ़ा है ना ज़्यादा पतला। तो ये आलू हमने जो काट कर रखा था कोट करके, इसको हम मिला लेते हैं इसी घोल में। दोबारा कोट करेंगे, एक बार में जितना आ जाएगा उतना कोट कर लेंगे। अब इसको हम फ्राई करेंगे। दोस्तों हमारा तेल गरम हो चुका है। अब इसमें हम एक एक करके आलू डाल देते हैं जो हमने कोट करके रखा है। अब इसको हम क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे आलू को। दोस्तों देख सकते हो हमारा आलू क्रिस्पी हो चुका है। अब इसको हम निकाल लेते हैं आलू को। तो दोस्तों हमने ये निकाल लिया है। इसी तरह हम सारे आलू फ्राई कर लेंगे। एक बार दोस्तों हमने फ्राई किया है, अब आलू को हम दोबारा फ्राई करेंगे। दोबारा करने से हमारा आलू और भी क्रिस्पी बनेगा। एक ही बार में क्रिस्पी रहता है, पर दोबारा करेंगे तो और ही ज़्यादा हो जाएगा। ये हो गया है, अब इसको हम निकाल लेते हैं। दोबारा हमारा आलू क्रिस्पी हो चुका है, फ्राई हो चुका है। तो अब हम निकाल लेते हैं। बाकी के तेल हम कटोरी में निकाल लिए हैं। अब इसमें डालेंगे अदरक, अदरक लहसुन डाल देंगे, इसको भूंज लेंगे हल्का सा। इसमें डालेंगे प्याज, प्याज को भी हम हल्का सा भूंजेंगे। हरी मिर्च डाल देंगे। दोस्तों हरी मिर्च डालना ज़रूरी है। अब शिमला मिर्च डालकर इसको भूंज लेंगे हम। दोस्तों हमने green chilli sauce, red chilli sauce डाल दिए हैं, फिर सोया सॉस डाले और थोड़ा सा हम दरदरी कूटी लाल मिर्च डाल दिए हैं और हरी प्याज डालकर इसको भूंज लेंगे। दोस्तों हमने डाल दिया है, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे और पानी, हमने पानी डाल दिया है। अब इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार।
नमक स्वाद अनुसार डालने के बाद दोस्तों एक चम्मच हम लिए हैं कॉर्नफ्लावर का आटा। अब इसमें पानी डालकर इसका पतला सा घोल बना लेंगे। दोस्तों आप देख सकते हो हमने पतला सा घोल बना लिया है। और दोस्तों हम एक एक साथ नहीं डालेंगे, सारे चम्मच से डालेंगे। पहले हमने दो चम्मच डालकर इसको मिलाकर देखेंगे कि कितना गाढ़ा हुआ। जब हमारा सॉस अगर पतला रहेगा तो फिर से हम डाल देंगे। तो दोस्तों हमने टोटल तीन चम्मच डाला है इसमें कॉर्नफ्लावर का आटा। तो हमारा सॉस बिल्कुल गाढ़ा हो गया है अच्छी तरह से। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच के करीब टमाटो सॉस। टमाटो सॉस डालने के बाद इसको भी हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। देखो दोस्तों हमारा टमाटो सॉस डालने के बाद हमारा सॉस और भी गाढ़ा हो गया है। ये देखिए बहुत ही सही बना। अब इसमें डाल देंगे आलू जो हमने फ्राई करके रखे थे उसको डाल देंगे। दोस्तों हम देर तक नहीं पकाएंगे, हम आलू डालते ही गैस बंद कर देंगे और गैस बंद करके मिलाकर निकाल लेंगे। ज़्यादा देर तक पकाएंगे तो ये क्रिस्पी नहीं रहेगा, सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसलिए हम गैस बंद करके सॉस मिलाएंगे और निकाल लेंगे। इससे हमारा आलू क्रिस्पी रहेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो हमने निकाल लिया है मिलाकर प्लेट में। तो दोस्तों ये हमारा Chilli potato बनकर तैयार है। अब इसमें थोड़ा सा डाल देते हैं हरी प्याज सजाने के लिए। तो दोस्तों Chilli potato बनकर तैयार है, जो खाने में बहुत ही टेस्टी है, बनाना बहुत ही आसान है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक।